कक्षा नौ की मैथ की वर्कशीट है बच्चों, वर्कशीट नंबर अठारह। हेलो बच्चों, आज हम घातांक के नियम के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों घातांक तो घातांक क्या होती है? घात भी बोल देते हैं या पावर भी बोल देते हैं। जैसे पाँच की पावर सात है बच्चों, सिंपल सा फॉर्मूला है इसका। जितनी पावर होती है उसको उतनी बार गुणा किया जाता है। पाँच की पावर सात है तो पाँच को सात बार गुणा किया गया है। तो इसमें क्या कहा जाता है, पाँच की पावर सात में पाँच एक आधार है अथवा बेस कहलाता है और सात उसकी घातांक कहलाती है। तो घातांक के कुछ नियम हैं, नियम एक देखेंगे हम पहले। नियम एक देखिए, ए की पावर एम, ए की पावर एन, पावर को जोड़ दीजिए। यदि इस तरह से आधार बराबर अथवा बेस बराबर है तो पावर जुड़ जाती है, ए की पावर एम प्लस एन। यदि पावर की पावर है तो पावर पावर की गुणा कर दीजिए, ए की पावर एम एन। यदि पावर डिवाइड में है, संख्या इस तरह से डिवाइड में दी गई है और बेस बराबर है तो पावर को घटा दीजिए, ए की पावर एम माइनस एन। यदि इस तरह से गुणा में है और बेस बराबर है तो ए बी की पावर एम हो जाएगी, पावर यदि इक्वल है तो, लेकिन बेस अनइक्वल है तो हम इसे ए बी की पावर एम लिखेंगे। किसी भी नंबर या किसी भी चर की पावर है जीरो है तो वो हमेशा एक के बराबर होता है। ए की पावर वन की पावर वन बाई ए की पावर एन को हम ए की पावर माइनस एन लिख सकते हैं, ऊपर ले जा कर के इसको नेगेटिव कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन देखिए बच्चों, ये हल करेंगे। सत्रह की पावर दो, सत्रह की पावर पाँच, सत्रह की पावर दो प्लस पाँच यानी सात हो जाएगा। पाँच की पावर इन दोनों के गुणा कर दीजिए, दो और सात दोनों पावर है इसकी, सात दूनी चौदह हो जाएगा। अब देखिए ये नौ की पावर दस और नौ की पावर चार है तो नौ की पावर दस में से चार घटा दीजिए, छः रह जाएगी। यहाँ गुणा कीजिए, पावर बराबर है तो तीन गुणा तीन और पाँच की गुणा कर लीजिए, पावर सेम रहेगी, तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह की पावर चार आ जाएगा। ग्यारह की पावर जीरो है बच्चों, एक के बराबर आ जाएगा, क्योंकि ऊपर बताया गया था कि किसी भी नंबर या चर की पावर यदि जीरो है तो वो हमेशा एक के बराबर होता है। कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इनको हम हल करेंगे बच्चों। देखिए ये देखिए घातांक यदि पावर ऐसे है, ऐसे घात है तो इसको कैसे लिखा जाएगा, पावर एक बटे दो लिखा जाएगा। वर्गमूल की अगर वर्गमूल है किसी नंबर के ऊपर तो उसको पावर एक बटे दो लिखा जाता है। यदि घनमूल है तो ग्यारह की पावर एक बटे तीन हो जाएगा। इसको हम लिखेंगे, इसकी पावर तीन है, देखिए वर्गमूल पाँच की पावर तीन है तो इसको तीन बार गुणा कर लीजिए, वर्गमूल पाँच गुणा वर्गमूल पाँच गुणा वर्गमूल पाँच, ऐसे गुणा कर सकते हैं। इसके वर्गमूल पाँच और वर्गमूल पाँच की गुणा पाँच होती है, पाँच वर्गमूल पाँच के बराबर आ जाएगा, ये पाँच वर्गमूल पाँच के बराबर आ जाएगा।
उसके बाद बच्चों पावर के रूप में भी इसको लिख सकते थे। यदि हम इसको ऐसे लिखें वर्गमूल पाँच, इसकी पावर तीन है तो पाँच की पावर एक बटे दो लिख लीजिए और इसकी पावर तीन ऐसे लिख लीजिए। अब वो पावर की गुणा कर दीजिए, पाँच की पावर तीन बटे दो ऐसे आ जाएगा ये, अगर पावर के रूप में लिखना चाहते हैं तो। दूसरा क्वेश्चन है ये देखिए लास्ट वाला क्वेश्चन, इसमें क्या है, तेरह की पावर एक बटे तीन इसको राइट कर सकते हैं, लेकिन बाहर जो पावर है वो पाँच है। पावर पावर की गुणा करेंगे तेरह की पावर पाँच बटे तीन आ जाएगा आंसर इसका। इसके बाद देखिए क्वेश्चन, आइए हम एक ही संख्या चार की पावर तीन बटे दो का दो विधियों से सरलीकरण करना सीखें। चार की पावर तीन बटे दो को हम लिख सकते हैं चार का वर्गमूल और इसकी पावर तीन, यानी जो ये तीन बटे दो पावर थी बच्चों उसको हमने लिख लिया एक बटे दो गुणा तीन, ऐसे राइट कर सकते हैं। इसलिए एक बटे दो को अंदर ले लेते हैं, चार का वर्गमूल कर देते हैं, चार का वर्गमूल दो होता है, बाहर पावर तीन रह जाएगी, ये तीन रह गई है, दो की पावर तीन होता आठ, दो की पावर तीन का मतलब बच्चों दो को तीन बार गुणा कर लेना, तो दो को तीन बार गुणा करने पर हमें आठ प्राप्त होता है। इसी तरह से इसको इस, इस प्रकार से भी हल किया जा सकता है। चार की पावर तीन बटे दो, इसकी पावर तीन को अंदर ले जाइए, चार की पावर तीन अंदर ले गए, बाहर एक बटा दो, चार की पावर तीन होता चौंसठ, चौंसठ का वर्गमूल करते तो आठ आता है। ऐसे भी इसको हल किया जा सकता है। आइए कुछ और सवालों को घातांक के का प्रयोग करके सरल करते हैं। ये देखिए, ये आप सरल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये हम सरल करेंगे, नीचे जो दिए गए हैं, जो ये सरल किए गए ये आप खुद कर लीजिए। तीन की पावर, देखिए पहला जो सम है तीन की पावर हम लिख सकते हैं एक बटा तीन जमा दो बटा तीन। देखिए बेस बराबर था बच्चों, अगर बेस बराबर था तो पावर ऐड कर देते हैं। अब पावर पर भी एलसीएम लिया जाता है, देखिए पावर का एलसीएम तीन आ गया, तीन और एक प्लस दो। अब ऊपर जोड़ दीजिए तीन की पावर तीन बटे तीन हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, बराबर आ जाएगा तीन की पावर एक, तीन की पावर एक, तीन के बराबर हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन दूसरा देखिए, पाँच की पावर देखिए तीन है, पाँच की पावर तीन की पावर एक बटा पाँच ऐसे दिया गया है, इसको हल कर सकते हैं। तो बच्चों इसको आप पाँच की पावर तीन करके हल कर सकते हैं, पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, या फिर पाँच की पावर इसको लिखा जा सकता है तीन बटे पाँच, ऐसे भी लिखा जा सकता है। या फिर इसको कर सकते हैं आप पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच इसकी पावर एक बटा पाँच, या एक सौ पच्चीस की पावर एक बटा पाँच ऐसे लिख सकते हैं। तो बच्चों इसको ऐसे लिखें आप। दूसरा तीसरा क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, पाँच बेस बराबर है तो ऊपर जाएगी, देखिए पावर दो बटा पाँच में से नीचे वाली पावर एक बटा पाँच घटा दीजिए तो पाँच की पावर दो बटा पाँच में से एक बटा पाँच घटाएंगे, एक बटा पाँच बच जाएगा, ये आ जाएगा आंसर। फिर देखिए ये लास्ट वाला क्वेश्चन है, दो की पावर, देखिए पावर बराबर है तो दो गुणा तीन, ए बी वाला फॉर्मूला लगा दीजिए, दो की पावर एक बटा नौ, क्या ए गुणा बी, यदि पावर बराबर है तो ए बी की पावर करते थे हम, ए बी की पावर थ्री कुछ भी है एन, तो ऐसे करते थे। इस तरह से हम पावर बराबर है तो दो गुणा तीन यानी छः की पावर एक बटा नौ के बराबर आ जाएगा आंसर। तो बच्चों ये थे आपकी मैथ की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।